ओम शान्ति वबसाकार मुल्ली में 13, 2024 राबदादा मदुबन प्राता मुल्ली है बटल की मुल्ली है शी बाबा के महावाक्यों मुल्ली का सार है मीठे बच्चे तुम यहां मनुष्य से देवता बन्ये की ट्यूशन लेना है क्यों आए इसलिए काई देने बक्ती में मनुष्य से कि ये देवता करतनलागिवार परमात्मा को सो साल में पूरी दुनिया को परिवर्तन करने की जिमिना और रोकर के चला जाता है इसलिए उनका नाम ही है महाकार इसलिए यहां आते हैं तो हमें ट्यूशन देता है किसका ट दुनिया में जब जाते हैं बड़ी-बड़ी एकजामे होते हैं A.I.A.S. यह तो जिसको जिसको कहते हैं A.I.C.S. इंडियान सिविल सर्विस जिसके द्वारा IES, IPS आदिया यह थी बनती है तो उनकी special tuition होती है कलियोग के अंत में बाबा ये special tuition देने हमें आया कॉड़ी से हीरा बन रहे हो क्या बन रहे हो? कॉड़ी से हीरा मतलब एक दम पतीच से उससे पावन बन रहे है टोटली बेंकरब थे डुब गए थे, उससे हम इस solvent बन रहे है इनसल्वंट थे, उससे हम solvent बन रहे है इसलिए कॉड़ी से ही रा गएते हैं प्रश्न, तुम बच्चों को इस पढ़ाय में कोई भी खर्चा ने लगता है, क्यों? अंसर्ट क्योंकि तुमारा बाप ही टीचर है बाप ही तुमारा टीचर है बाप बच्चों से खर्चा मतलब फी कैसे लेगा आज भी बाबा के यहां प्रमा कुमारीज में कॉर्स की कोई भी फीज नहीं ले जाती नहीं ले जाती और मुरली का कोई चार्ज नहीं होता है everything available online एसी युनिवर्सिटी आपको दुनिया में कहीं भी नहीं दिखाए लेगे कितना भी आप नजर फैलाओ कहीं भी देखिये नहीं सकते हो यह परमात्मा ही कर सकता है बाप का बच्चा बने गोद में आये तो वर्से के हकदार बने बाप से मिलता है वर्सा मांगना नहीं बढ़ता है किसी बच्चे को जनम होते के मुझे वर्सा दो automatic registry में उनका नाम चड़ जाता तुम बच्चे बीना खर्चे कौडी से हीरे जैसा देवता बनते हो हमें कोई भी खर्च नहीं करना no wastage of money किसी को पैसा नहीं देना no wastage of time कर्म करते करते हमें आत्मा समझ कर बाप को याद करना है and no wastage of energy हमें positive सोचना है इसलिए कोई भी खर्चा नहीं भक्ती में तेर्थ करेंगी दान पुन्य करेंगे तो खर्चा ही खर्चा आजकल देखो हर चीज की fix price में आपको सत्यनाण की कथा करनी है इतने पैसे देने पुड़ेगी कोई ने सरी छोड़ दिया अंतीम क्रिया के इतने पैसे देने पड़ते हैं अब केते हैं बाबा को यासा खर्चा करने के लिए नहीं कहता यहां तो बाप बच्चों को राजाई देते हैं कर्चा की तो बात छुड़ो बाबा हमें क्या देता है राजाई देता है राजा वो का राजा बनाता है सारा वर्षा मुफत में देते हैं इसलिए उनको कहते हैं भोला नात हम जो भी करते हैं मानों भंडारी में कोई देता है तो बाबा कहते हैं मेरा सरीर तो है नहीं मैं आपका पैसा लेकर क्या करूँगा आप जो दे रहे हो आपके लिए दे रहे हो मेरे लिए नहीं मेरे नाम पर दे रहे हो इसलिए बाबा ने सब जगा पे अपने अपने पूरे ट्रस्ट बनाई टोरंटो में देखो ग्रमा कुमारेज वर्ल स्पिरिचल और्गेनाजेशन आपको कुछ भी देखना है कहां से पैसा आता है कहां जाता है आप डालो Canada Revenue Agency उसके अंदर registered charities उनके अंदर ग्रमा कुमारेज आपको सब कुछ मिल जाएगा इसलिए बाबा कहते हैं कोई बाबा के लिए नहीं देता है क्योंकि बाबा को शरी नहीं पैसा लेकर क्या पावन बनो और वर्सा लो भत एकी इसरता है लिए देरे देरे बाबा की याद से पावन बनना है पवित्र बनना है तो वर्सा उटामेटिक मिल जाता है बच्चे समझते है क्या कि हम student है काली बच्चे नहीं student है बाब के स्टुड़न्त क्या पढ़ रही हो किसके student teacher नहीं बोला बाप के student हम मनुष्य से देवता बनने की tuition ले रहे और सबसे बड़ी दुनिया में यही tuition है बाकि सब tuition और विनाशी नहीं है विनाशी है एक जनम के लिए है और यह tuition बाबा देता है एक की जनम के हम आत्मा ये परमपीता परमात्मा से tuition ले रहे सरी नहीं ले रहा है कौन ले रहा है आत्मा अभी समझ गए कि जनम बाई जनम अपने को दे समझते थे न की आत्मा आइने में जो दिखाई देता था सरी उनको ही हम समझते थे जो दिए क्योंकि आत्मा का ग्यान ही दीरे-दीरे चला गया. हर धर्म सास्तर में आत्मा, रूफ, सोल के बारे में बूध लिखा गया है. मकर धीरे-दीरे दीरे दपता गया है. औरिनल कॉलिटी चली गया. इसलिए इसलिए क्या समझने लगे देह और देह में आकर कोई भी कर्म करेंगे देवान में आकर सब पाप कर्म विकर्म बन जाते वहां लोग के कब आप फिर टिसन के लिए और जगह भेज देते हैं कौन? हम दुनिया में जब पैदा होते हैं हमारे जो फिजिकल फादर होते हैं बड़े होते हैं LKG, HKG या तो स्कूल, कॉलेज और जगह भेज देते हैं सद्गती के लिए और जगह भेज देते हैं साइट साल जब हो जाते हैं रिटार हो जाते हैं साइट पैसट तो गुरु के पाद चले जाते हैं बाब बुड़ा हुआ तो फिर उनको वानप्रस में जाने की दिल होती है परंतु वानप्रस के अर्थ को कोई जानते नहीं वानी से परे हम कैसे जा सकते हैं वानप्रस का मतलब है वानी से परे जाना मतलब परमधाम में जाना जहां कोई वाणी नहीं है क्योंकि वहाँ सरीरी नहीं है तो बात कैसे करेंगे बुद्धी में नहीं बैठता है वहाँ तो वाण प्रस्त मतलब रिटाइर मतलब नोकरी दंदा नहीं करना है बाकिस सब कुछ करते रहते इनकी बात नहीं है अभी तो हम पती थे जहां से हम आत्मा ये आई है वहां तुम पावन थे जब हम परमधाम में थे तो परमात्मा समान थे और पूरे पावन थे यहां आकर पाट बजाते बजाते पतित बने सिधे नहीं बने दीरे दीरे निचे उतरते हैं और इतना दीरे उतरते हैं कि जैसे चिटी की चाल बाबा केते हैं पांच अजार साल में और ये की जनम में सो साल में उपर चड़ जाते हैं इसकी कंपेरिशन में बहुत ही धीरे धीरे निचे उतरते हैं अब फिर पावन कौन बनाएं निचे उतर गए पतित बन गए तो कौन पावन बनाएं पकारते भी हैं पतित पावन आओ गुरु को तो कोई पचित पावन कहा है नहीं सकते कोई भी गुरु को टाइटल सिर्फ परमात्मा का है प्योरिपाई कोई भी धर्म पीता हो धर्म नेता हो कुछ भी हो देवता हो, देवदूत हो किसी को ये टाइटल नहीं है पचित पावन इसलिए बाबा कहते हैं फिपतित पावन कहा नहीं सकते किसी को गुरु करते हैं फिर भी एक में पूरा निश्चे नहीं बैठता है इसलिए जाच करते हैं ऐसा कोई गुरु मिले जो हमको अपने घार ने भी बारा गुरु पिये थे ब्रह्मा बाबा क्यों चोकि एक से पुरा साटिस्पेक्शन या तो क्लेरिफिकिशन नहीं मिलता था तो दुसरा का था हम भी ऐसा ही किया हो ने हमारे जीवन में भी जहां सुना फलाने की बहुत महिमा है वहां जाएंगे जो इस जाड का सेपलिंग है उसको तुमारे ज्ञान का तिर लग जाता है समझते हैं यह तो क्लियर बात है जो सेपलिंग है जहां जो देवी देवता का धर्म की आत्मा यह है उनको एकदम नौलज बढ़िए बरोबर तुम वानप्रस्त अवस्ता में जाते होने कोई बड़ी बात नहीं वानप्रस्त वानी से परे परमधाम टीचर के लिए स्कुल में पढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं है भक्तों को क्या चीज़ी यह भी किसको पता नहीं अभी तुम बच्चे इस ड्रामा के चक्र को अच्छी तरह से जान गए हमें भी जान पहचान नहीं थी बाबा का ज्यान मिला तब पता चला कि यह सुरुष्टी चक्र कैसे गुमता है जिसको हम कहते है स्वदर्शन चक्र या तो सुदर्शन चक्र जितना गुमाएंगे उतना मन बीजी रहेंगा राक्षसों के गले कट जाएंगे मतलब नेगेटिविटी आएगी तम समस्ते हो बरोबर बाप ने ही वर्षा दिया था जो अब दे रहे है फिर उसी अवस्था में आएंगे सो तो तुम बच्चे समस्ते हो पहली मुख्य बात है पावन बनने के लिए बाप को याद करना पड़े यह मैनत नहीं करेंगे यह कर्म नहीं करेंगे तो कर्म के बिना फ्रल मिल नहीं सकता कितनी भी भावना से हम कोई कारिय करे तो करेंगे तो मिलेगा खाली भावना रखने से नहीं बाव और भाव ना, भाव दिखाए नहीं देता है, भाव ना दिखाए नहीं देता है, इसलिए बाबा कहते हैं, याद करना, लोके के बाब तो सब को याद है, पारलो के बाब को जानती है परिचे नहीं है उनका रूप क्या है जोतिर बिंदू या जोती उनका नाम क्या है तो भाबा तो अपिता तो अभादर कहां रहता है तो परमधाम उनकी क्वालिटीज क्या है काफी क्वालिटीज और उनका करताजी क्या है यह नहीं जानते तो प पूरा परिचेविए अभी तम समझ्हते हो क्या अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना सहते सहज भी है और डिफिकल्टे डिफिकल्ट भी है बाप न दोनों वारिज किया सहते सहज क्य यह जब हम उनके बारे में प्रैथणा करेंगे practice करेंगे लिखेंगे बार-बार मन में उसको याद करेंगे इसलिए हमारे traffic control बना हुआ है हर गंटे music बसता है हम set भी कर सकते तो क्या हुआ याद रह सके और याद रह सकेगी मतलब कर्म हुआ तो फल मिलेगा तो easy वरना difficult से difficult भी है नहीं करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा और इतना easy भी नहीं है बाबगते मासी का घर नहीं है आत्मा इतना चोटा सितारा है बाब भी सितारा है वह संपूर्ण पवित्र आत्मा और यह संपूर्ण पवित्र यह मतलब दादा किया संपूर्ण पवित्रता का संग तारे और कुसंग बोरे स्वतो एक काही संग मिल सकता है तार कौन सकता है एक ही परमात्मा इसलिए उनका ही संग रख बाब कर लोकिक अलोकिक में ज़्यादा नहीं जाए इसका मतलब यह नहीं किसी की help नहीं करो मगर सेवा के तरीके से करो अपना कोई भी स्वार्थ वाहँ उसमें नहीं संग चाहिए ज़रूर संग तो जए यह फिर कुसंग भी मिलता है पांच विकार रुपी रावन का संग दो परकार के एक सत संग, दुसरा कुसंग, द्वापर से मिलता है कुसंग और सत संग होता है सत्युक्त्रेथा में, सत का संग, परमात्मा का संग मतलब उसकी स्रिमत के अनुसार चल, वहां परमात्मा की जरूत नहीं है, परमात्मा की याद की भी जरूत, इसलिए बाबा कहते है उनको कहा ही जाता है रावन संप्रदाई तुम अभी बन रहे हो राम संप्रदाई तुम राम संप्रदाई बन जाएंगे फिर यह रावन संप्रदाई नहीं रहेगा यह बुद्धी में ग्यान है राम कहेंगे भगवान को जो पात्तत्व से पार है निराकार है प्रकाश स्वरूप है उनको राम कहें भगवान की आकर राम राज्य सापन करते है अर्थास्वर्ग सापन करते है अर्थास्वर्य वंची राज्य सापन करते है राम राज भी नहीं कहेंगी परंतु समझाने में सहज होता है राम राज और रावन राज एक्चुली है God's Kingdom के तोकि राम राज में क्या होता है त्रेता का राज समझ लेते वास्तों में है सुर्यवंसी राज अंद्रवंसी ने त्रेता वाला राज तुम्हारा एक छोटा पुस्तत है हीरे जैसा जीवन कैसे बने यहां सकारवरों में भी अवले बने आपका भी खोल कर पढ़ ले अब हीरे जैसा जीवन जिसको कहा जाता है मनुष क्या जाने सिवाई तुमारे उनको तो पताए ने हीरे जैसा जीवन क्या होता लिखना चाहिए हीरे जैसा देवताई जीवन कैसे बने देवता अक्षर एड होना चाहिए देखा बाबा हर चीज पढ़ता है तुम फिल करते हो हम हीरे जैसा जीवन यहां बना रहे सिवाई बाब के और कोई बना न सके किताब अच्चा उसमें यह अक्षर सिर्फ एड़ करो देखा बाबा सब कुछ जानता है करता है तो महासूरी कौडी जैसे जनम से देवताई हीरे जैसा जनम सेकंड में प्राप्त कर सकते हो बीगर कौडी खर्चा एक भी पैसा खर्च करने की बात हैं बच्चा बाब के पाज जनम लेता है तो वर्से का हकदार बनता है बच्चे को खर्चा लगता है क्या गोद में आया और वर्से का हकदार बना खर्चा तो बाब करते हैं न कि बच्चा बच्चा तो छोटा है, वो क्या खर्चा करेंगा, अभी तुमने क्या खर्चा किया है, बाप का बनने में कोई खर्चा लगता है क्या, जी नहीं, जैसे लोपिक बाप का बनने में खर्चा नहीं आता, वेसे बारलोपिक बाप का बनने में भी कोई खर्चा नहीं लगता, अलोक एक जन्म हुआ ज्यान से प्रम्मा मुख से पैदा हुए अटोमेटिक हकदार बन गए यह तो बाप बेट समझाते हैं पढ़ा कर तुमको देवता बनाते हैं तुम कोई छोटे बच्चे तो नहीं हो बड़े हो बाप का बनने से बाप राय देते हैं तुमको अपनी रा प्रम्मील और से बड़े हैं इसली बाबर आएदेख इसमें पवित्र aircraft जरूर बनना है कर चा तो कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं लगता अ गंगा पर जाते हैं तिर्थो पर स्थान करने जाते हैं कर्चा तो करेंगा यंडो़नेशन करेंगे को तुमको बाप पर निश्य हुआ, खर्चा लगा क्या, तुम्हारे पास सेंटर्स पर आते हैं, तुम उनको कहते हो, अब बेहत के बाप का वर्षा लो, बाप को याद करो, बाप है ने, बाप खुद कहते हैं, मेरा वर्षा तुमको चाहिए, तो पतित से पावन बनो, तब पावन विश्व के म अब तक पावन विश्व के मालिक बननी सकते हैं, यह भी जानते हो, बाप वईकुट स्थापन करते हैं, समझदार बच्चे अच्छी रिती समझते हैं, उस पढ़ाय में खर्चा कितना होता है, यहाँ खर्चा कुछ ही नहीं, यह वहाँ दुनिया में कितनी फीज होते हैं जितना बड़ा कोर्स, उतनी बड़ी फीज, लाखोर रुपिया फीज होती हैं, आत्मा कहिती हैं, हम अविनाशी हैं, यह हम सरीर में विनाश हो जाएगा, बाल बच्चे आदी सब विनाश हो जाएगा, सब कुछ हमारा सरीर, दुसरों का सरीर, अच्छा, फिर इतने पैसे जो इकठे किये हैं, वो क्या करेंगे, हैं, क्या करेंगे, इतने पैसे इकठे करेंगे, ख्याल तो होगा ने, कोई सावकार भी होंगे, समझो उनको कोई है नहीं सावकार को, ज्यान मिलता है तो समस्त है, इस हालत में पैसा क्या करेंगे, पढ़ाय तो है सोर्स उप इंकम, बाबा ने बताया था एक अब्राहम लिंकन था बहुत गरीब था और उनकी स्टोरी पड़ लो अब्राहम लिंकन की जीवन कहां रात को जाग कर पढ़दा था और कहां पढ़दा था स्ट्रीट लैड ले बढ़द्पड कर इतना होस्यार हो गया जो प्रेसिडन्ट बन गया घर्चा लगता है क्या तुछ भी नहीं बहुत है जो गरीब होते क्यों गरीब होते हैं उनसे गवर्मेंट पैसे नहीं लेती है पढ़ने के स्कॉलर्शिप देती है उपर से यह से बहुत पढ़ते हैं तो भी बिगर फी प्रेशिडेंट बन गया कितना बड़ा पद पाल जे इसका प्रेशिडेंट चोटी बार नहीं बाबा कहते हैं यहां government भी कुछ खर्चा नहीं लेती यहां क्या है बाबा की government जिसको कहते है पांडव government समझती है दुनिया में सब गरीब है फल कितने भी शाहुकार लखपती करोड़पती है वह भी कहेंगे गरीब है क्यों as compared to golden age हम उनको सावकार बनाते है फल धन कितना भी हो तुम जानते हो बाकी थोड़े दिन के लिए है यह साब मिट्टी में मिल जाएगा कुछ भी रहने वाला नहीं जो तो गरीब ठाहर है इसलिए बाकर तो गरीब ही हुए सारा मदार है पढ़ाई जितनी पढ़ाई करेंगे वही साथ में चलेंगे बाकी कुछ भी साथ चलने वाला नहीं इसलिए बाबा कहते हैं सारा मदार है पढ़ाई बाप बच्चों से पढ़ाई का क्या लेंगे बाप तो विश्व का मालिक है बच्चे जानते हैं हम भविश में यह बनेंगे, यह मतलब लक्स में नाराण बनेंगे, मैं आया हूँ यह स्थापना करने, और वो ही कर सकता है, दुसरे किसी की ताकत नहीं है, इस दुनिया में किसी को भी पावन बना सके, दुनिया की बात तो छोड़ो, खुद को भी पावन बनाने सकते हैं, बाइफोर्स बनती है, बेज में भी यह समझाने, हमारा जो बेज होता है, नई नई इन्वेंशन निकलती रहती है, बाबा करते हैं, आगे आगे चलते जाएंगे, नई नई बाते निकलती जाएंगी, जिसको इन्वेंशन करते हैं, कहां ग्यान में भी, ग्यान से तो निक क्ले की दुनिया में मगर यहां भी शी बाबा कहते है हमारी जो आत्मा है उन में सारा बाट नुंदा हुआ विस विंग बनी हमारी तो यह क्या है इंवेंश देरे देर करके आगे पहले प्रदर्शनी नहीं होती थे 1962 से रमेश भाई जो मुंबई वाले थे इसने सरी छोड़ दिया जिसने काफी बुके लिखी है और हमारे जो में ट्रस्ट था उनके में ट्रस्टी थे उसने यह सेवा चालू करवाई मुंबई तो बाबा कहते हैं नई नई इन्वेंश निकल दी रहेंगी जो विकारी पतित बने हैं उनको बाब आकर बावन बनाते हैं यह तो जानते हो क्या पाँच हजार वरस पहले बाब से विश्व की बातसाहिली थी मुक्चे बाद क्या है मुक्चे बाद बाब कहते हैं मा में कम याद करो मम एक मुझ एक को ही याद करो कैसे आत्मा समुझ करो सम्मुक कहते है मुख के सामने आता है दुसरे के सरी में रथ मिल गया तो बाब भी आ गए रथ तो जरूर एक फिक्स हो गाने यह बना बनाया ड्रामा है चेंज हो नहीं सकता कहते है जोहरी कैसे प्रजा पित्धा ब्रह्मा बनेगा लोग कहते देने समझते हैं यह जोहरी था जवाहर एक होती, जवाहराद एक होती है Imitation और एक रियल उसमें भी अलग अलग एक रियल है एक Imitation इसमें भी रियल जवाहराद बाप देते है तो फिर वह क्या काम आईगी यह है ग्यानरतन इनके सामने उस जवाहरत की कोई किमत नहीं तो स्थुल जवाहरत है उनकी अब यह रतन मिले तो समझा यह जवाहरत का दंदा तो कोई काम का ज्यान मिला तो बले यह क्या रगा हीरा पत्थर लगने लगा सब कोई चोड़ दिया दिरे दिये ये अविनाशी ज्ञान रतन एक एक आखो रुप्यों का है ये बाद एकप के साकार बाबा के समेंगी कितने तुमको रतन मिलते है module ये ज्ञान रतन ही सच्चे बन जाते है फिर ये सुक्षमस जो मिलता है में बाबा से उस्थुल हो जाता है तुम जानते हो बाप यह रतन देते हैं जोली भरने के लिए यह मुफत में मिलते हैं खर्चा कुछ भी नहीं अभी तो everything online वहां तो दिवारों छतों में भी हीरे जवाहर लगे रहते कहां सत्य में उनकी value क्या होगी value बाद में होती है जब population बढ़ता है scarcity हो जाती है तब उनकी value बनती है depending on law of demand and supply तब तक value नहीं है वहां तो हीरे जवाहर भी तुम्हारे लिए कुछ नहीं है यह तो बच्चों को निश्य होना चाहिए बाप ने समझाया क्या यह रूप भी है तो बसंद भी है रूप मतलब यूप बसंद मतलब ग्यान दोनों है बाबा का चोटा सा रूप है उनको ग्यान का सागर कहा जाता है यह ग्यान रतन है जिससे तुम बहुत धनवान बनेंगे बाकी कोई अमरत वा पानी आदे की वरसाद नहीं है सास्तर में दिखाते है ज्यान अमरत की वरसाद वगत ऐसा कुछ होता नहीं है स्थुल में अमरत की वरसाद मलब पानी की वरसा अमरत की वरसाद अमरत क्या है ज्यान है स्थुल पानी के रूप में दिखाया पढ़ाय में पानी की बात नहीं होती पावन बनने में खर्चे की बाद ही नहीं तुमको विवेक मिला है समस्ते हो पत्त पावन तो एक ही बाद है तुम अपने योग बल से पावन बन रहे हो कोई पावन बनाता नहीं रास्ता दिखाता है चोइस हमार ये करेंगे तो बनेंगे वरना केसे बनेगे जानते हो पावन बन पावन दुनिया में चले जाई अब राइट यह है यह है या वह इन साब बातों में गुद्धी चलनी चाहिए व गुद्धी चलाओ विजुलाइज करो ड्रामा में यह भक्ति का पाड़ भी होने का ही है वो पाड़ नहीं होता तो दुनिया यहां तक पहुँचती ही नहीं इसलिए उनका भी importance है भक्ति का फल है ज्ञान और ज्ञान का फल है परमात्म मिले बाप कहते हैं अब तमको पावन बन पावन दुनिया में चलना जो पावन बनेगा वजाएगा जो यहां की सैपलिंग होंगे वो निकल आएंगे यहां की मलब सकती बाकी थोड़े ही समझेंगे यह तो दुबन में फसे ही रहेंगे दुबन कितना निकलने का प्रयत्न करो और नीचे चल जाते जब सुनेंगे तब पिछाड़ी में कहेंगे अहो प्रभू तेरी लेला अपरंपार तब तो विनाश हो जाएगा आप पुरानी दुनिया को नई कैसे बनाते तुम्हारा यह ज्ञान अकबारों में बहुत बहुत बढ़ जाएगा अकबार वाले केनड़ा में भी छापते हैं आजके उनको भी बाबा की टचिंग होती है निमित कोई भी बने मगर काम है बाबा का कराने वाला बाबा है खास यह चित्र अकबार में रंगीन डाल दो और लिख दो शिव बाबा प्रजापिदा ब्रह्मा द्वारा पढ़ा कर स्वर्ग का मालिक यह लक्समी नारान बनाते हैं कैसे याद की याद रास याद करते करते तुमारी कट उदर जाएगी तुम खड़े खड़े सब को यह रास्ता बता सकते हो कि बाप कहते क्या मा में कम याद करो अपने को आत्मा समझो गड़ी गड़ी यह याद दिला कर फिर देखो उनका चेहरा कुछ बदलता है नैन पानी से भिकते है तब समझो कुछ बुद्धी में बैठता है फिलिंग आती है कुछ पहले पहले एक बात ही समझाए पांच हजार वर्ष पहले भी बाप ने कहा है मा में कम याद करो शीव बाबा आया था तो शीव जैनती मनाते है ने भारत को स्वर्ख बनाने के लिए यही समझाया था क्या कि मा में कम याद करो तो तुम पावन बन जाएंगे और पावन बनेंगे तो ही देवता बन जाएं वर्ना नहीं छोटी-छोटी बच्चिया भी बैठ ऐसे समझाएं बेहत का बाब सी बाबा ऐसे समझाएं बाबा अक्षर बहुत मीठा है बाबा और वर्शा इतना निश्य में बच्चों को रहना है यह ही मनुष्य से देवता बनने का विद्या का बना कि क्या का आदा? टीशन अब क्या करहें विद्या ले देवता ये होते ही है पावन अब बाप कहते है अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो मतलब मनमभव अक्षर सुने है, न सुने हो तो बाप सुनाते हैं, बाप कहते हैं मैं ही पदिदबावन हूँ, मुझे याद करो तुमारी खाद निकल जाए और सतो प्रधान बन जाएंगे, मैंनद ही यह है, किसकी पावन बनने की याद से ग्यान के लिए तो सब कह देते, बहुत अच्छा है, फर्स क्लास क्यान है, काभी-काभी महिमा कर देते, सुना देते, परन्तु प्राचिन योग की बाद कोई जानते ही नहीं, पावन होने की बाद तुम सुनाते हो, तो अभी समस्ति नहीं, गिता में भी दिखाओ, मगर समय चला गया, धीरे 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 तमो परधानता बढ़ती गई, और तमो परधानता ही सही बन गई, इसलिए बाबा कहते हैं, समस्ति नहीं, बाब कहते हैं, तुम सब पतित तमो परधान बन गई हो, सब, अब अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो, असुल तुम आत मुझे भी तुम बुलाते भी हो ओ गौड फादर आओ अब मैं आया हूं तुम मेरी मत पर चलो बाबा वाइदा याद बुलाता कि आपने बहुत पुकारा तब मैं आया हूं अब आया हूं तो क्या कहते थे हम आपको ही याद करेंगे आपके परवारी जाएंगे तब आ इसे पावन होने की मत जिसको कहते है स्रीमत मैं हूं शर्व शक्ति मान एवर पावन एवर ब्योरेव वो कभी पतित बंदा ही नहीं अब तुम मुझे याद करो इनको ही प्राचिन राजयो का जा तुम धंदे आदी में भी भल रहो बाल बच्चे तो गोया कुछ भी नहीं स्वारी बाल बच्चे भी भल संभालो सिर्फ बुद्धी योग और सब से हटा कर मेरे साथ लगाओ बाबन कभी नहीं कहा है अपना फैमिली छोड़ दो नौकरी दंदा छोड़ दो जी नहीं मगर क्या करो अब मेरे साथ योग लगाओ यह है सब से मुक्य बाद यह न समझ तो गोया कुछ भी नहीं समझा ग्यान के लिए तो कहते हैं बहुत अच्छा ग्यान देते हो पवित्रता भी अच्छी है परन्तु हम पवित्र कैसे बने हमेशा के लिए यह बात समझते नहीं देवताय हमेशा पवित्रत हैने वह कैसे बने यह बात पहले पहले समझाने बा याद से ही पाप मिट जाएंगे और तुम देवता बन जाएंगे दुसरा कोई दुनिया में रास्ता ही नहीं अच्छा मीठे मीठे सिकल दे बच्चो उप्रती मात पीता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते हम बच्चो की रुहानी मात पीता बाप दादा को याद प्यार गुद मॉनिंग और नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया धारना के लिए मुख्ये सारे पहली पॉइंट स्वयम को गरीब से सावकार बनाने के लिए और सब यहीं चाहते हैं कि अम गरीब न रहे सावकार ब इनकी value जानकर पढ़ाए पढ़नी है जितना value करेंगे उतनी हमारी consciousness में पर जाए और उतनी ही याद बढ़ी यहाँ पढ़ाए ही source of income है इसी से उंच पद पाना है इसी point राम संप्रदाय में आने के लिए संपून पवित्र जो एक बाप है उसका ही संग करना है कुछ संग से सदा दूर रहे कुछ संग बोरे संग तारे सबसे बुद्ध्यों घटाकर एक बाप में लगाना है आशका बरदाने शक्ति साली याद द्वारा सेकंड में पद्मों की कमाई जमा करने वाले आज भी बाबा ने समय का महत्व बताया उसमें बहुत अच्छी बात की कि याद केसी रहे इमर्ज रुप में रहे मर्ज रुप में नहीं इसने बाबा कहते हैं शक्ति साली याद द्वारा सेकंड में पद्मों की कमाई जमा करने वाले पद्मा पदम भाग्ये साली आज की मुली का मुक्य सारी तरह संपन बनो मतलब सर्वख जानों को जमा करने बाबा समझा दे हैं आपकी याद इतनी शक्ति साली हो जो एक सेकंड की याद से पद्मों की कमाई जमा हो जाएं जिनके हर कदम में पदम हो तो कितने पदम जमा हो जाएंगी इसलिए कहा जाता है क्या पद्मा पदम भाग्ये साली जब किसी की अच्छी कमाई होती है तो उसके चेहरे पर फलक ही और हो जाती है तो आपकी शकल से भी पद्मों की कमाई का नशा दिखाए दे ऐसा रुहानी नशा रुहानी खुशी हो जो अनुभो करे की यह न्यारे लोग है न्यारे और बाप के ब्यारे आज का स्लोगन है ड्रामा में सब अच्छा ही होना है इस पुरुती से बेफिकर बाश्याबन कोई फिकर नहीं रखो सब फिकर बाबा को देख दो और बेफिकर बाश्याब송 मगर कब जब ड्रामा में पूरा निश्य होगा अच्छा ओम शान्ति